अब आते हैं कि ARVIND KEJRIWAL आए क्या लाए, तो आप पर यह आरोप हमेशा लगता है कि आप Freebies, रेवड़ियों की लत लोगों को लगाते हैं, एक अफीम की तरह उनको चटा देते हैं, कहते हैं इतनी मुफ्त हम ये दे देंगे, इतना मुफ्त वो दे देंगे, और जनता को मुफ्त पसंद है।
को तीन दिन पहले। तो ये तो जनतंत्र है, जो जनता को पसंद है वो सबके लिए पसंद होना चाहिए। नंबर एक। नंबर दो, मेरा अपना मानना है कि अगर इस देश के अंदर कोई बच्चा पैदा हो, उसको अच्छी से अच्छी शिक्षा मिलने का अधिकार है, चाहे वो कितना भी गरीब से गरीब क्यों ना हो, और उसको अच्छी शिक्षा फ्री में देने की जिम्मेदारी सरकार की है। ये फ्री भी नहीं है, ये फ्री की रेवड़ी नहीं है। अगर इस देश के अंदर कोई बीमार होता है, उसे अच्छे से अच्छा इलाज मिलने का अधिकार होना चाहिए और उसे अच्छा और फ्री में इलाज देने की जिम्मेदारी सरकारों की है। ये फ्री की रेवड़ी नहीं है। सैंतीस से ज्यादा देश ऐसे हैं, अमीर देश, विकसित देश, जो अपने बच्चों को फ्री शिक्षा देते हैं। वो अपने बच्चों को फ्री शिक्षा इसलिए नहीं देते कि वो अमीर हैं, वो फ्री शिक्षा देते हैं इसलिए अमीर बने। अगर हमें अमीर देश बनना है तो अपने बच्चों को फ्री शिक्षा और अच्छी शिक्षा देनी पड़ेगी। ये फ्री भी नहीं है। जब ये नेता इसको फ्री की रेवड़ी कहते हैं तो जनता का अपमान करते हैं। ऐसे लगता है जैसे कोई भीख दे रहे हैं ये लोग। हमारे देश के बच्चों को अच्छी शिक्षा देने की जिम्मेदारी सरकारों की है, और अगर कोई सरकार कहती है कि मैं अपने बच्चों को फ्री शिक्षा और अच्छी शिक्षा नहीं दे सकती, ऐसी सरकार को इस्तीफा दे देना चाहिए। अगर कोई सरकार कहती है कि मैं अपने लोगों को अच्छा इलाज और फ्री इलाज नहीं दे सकता, तो ऐसी सरकार को इस्तीफा दे देना चाहिए। ये फ्री की रेवड़ी नहीं है। कृपया मैं उन नेताओं को कहना चाहता हूं, आप इस देश के लोगों का अपमान मत कीजिए इसको फ्री की रेवड़ी बोल के। इन नेताओं को, जो नेता आज आपके चैनल पे आए थे, इनको सबको चार चार हजार यूनिट बिजली मुफ्त मिलती है हर महीने। हर महीने चार हजार यूनिट बिजली मुफ्त मिलती है। मैं कहता हूं जनता को तीन सौ यूनिट बिजली मुफ्त दे दो तो ये सारे गालियां देते हैं मेरे को। पहले अपनी बिजली मुफ्त, मुफ्त बिजली पहले अपनी बंद करो। खुद चार चार हजार यूनिट लेते हैं और जनता को फ्री बिजली दो तो कहते हैं फ्री की रेवड़ी है। शर्म नहीं आती इन लोगों को?
लेकिन अरविंद जी, मामला यह है कि अब ये आपका यूएसपी रहा है क्या? क्योंकि अब तो आपने सबको सिखा दिया है, अब किसी का मैनिफेस्टो ऐसा होता नहीं है जिसमें मुफ्त के वादे नहीं होते हैं, फ्री फ्री सारे कर रहे हैं ना, फ्री बिजली, तो अर्थव्यवस्था का क्या होगा?
करते नहीं है, करते नहीं है। अर्थव्यवस्था का मैं आता हूं। गुजरात में सत्ताईस साल से भारतीय जनता पार्टी का शासन है। इन्होंने तो कुछ नहीं मुफ्त दिया आज तक, कुछ भी मुफ्त नहीं दिया। फिर साढ़े तीन लाख करोड़ का कर्जा कैसे हो गया इनके ऊपर?
इनका बजट घाटे में क्यों चल रहा है? दिल्ली में हमने सब कुछ मुफ्त कर दिया, बिजली मुफ्त कर दी, शिक्षा मुफ्त कर दी, इलाज मुफ्त कर दिया, महिलाओं का यातायात मुफ्त कर दिया, तीर्थ यात्रा मुफ्त कर दी, फिर भी हमारा बजट घाटे में नहीं है, हम प्रॉफिट में चल रहे हैं। ऐसा क्यों? तो अर्थव्यवस्था फ्रीबी से खराब नहीं होती, भ्रष्टाचार से खराब होती है। गुजरात का सारा पैसा खा जाते हैं ये लोग, सारा पैसा लूट लेते हैं ये लोग। मैं यहाँ पे आया, मुझे लोगों ने बताया, एक एमएलए है इनका, एमएलए बनने के पहले दो हजार रुपए की किसी दुकान पे नौकरी करता था, आज बीस हजार करोड़ का मालिक है। एक और एमएलए है, उसकी चार एकड़ जमीन होती थी एमएलए बनने के पहले, पांच साल में हजार एकड़ जमीन हो गई। इस वजह से सारा पैसा यहां जाता है। जब मैं कहता हूं ना फ्री भी, फ्री की बिजली दूंगा, तो नहीं नहीं फ्री की बिजली नहीं देनी। इनको डर लगता है कि अगर फ्री की बिजली दे दी, स्कूल बना दिए, अस्पताल बना दिए, तो इनके लूटने के लिए पैसा नहीं बचेगा।